Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो हम पढ़ रहे हैं मॉडर्न हिस्ट्री में Independent states के बारे में, जो स्वतंत्र राज्य थे, ठीक है। तो हमने हैदराबाद और अब्दा के बारे में लास्ट वीडियो में पढ़ लिया है, तो वो वीडियो भी आपने ज़रूर देखनी है और अपने नोट जो है साथ साथ में बनाने हैं। मैं आपको नोट्स बनाने के लिए इसीलिए कहती हूँ क्योंकि आप जब भी एग्ज़ाम की तैयारी करोगे या अभी भी अगर आप एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये नोट जो है रिवाइज़ करने में ईजी रहेगा। अब आज हम पढ़ेंगे मैसूर के बारे में। जो मैसूर है वो कहाँ पे है? वो है कर्नाटका की, ये साउथर्न मोस्ट सिटी है और कर्नाटका की कैपिटल है बेंगलुरु। अब मैसूर स्टेट के जो फाउंडर थे वो थे हैदर अली, ठीक है। हैदर अली का टाइम पीरियड था 1761 से लेके 82 तक का इनका टाइम पीरियड था। और he started his career as a soldier in the Mysore state and promoting to the commander-In-Chief and later to the Faujadar at Dindigul. अभी बोल रहे हैं कि हैदर अली ने जो है अपना करियर स्टार्ट किया था, वो आ, किया था मैसूर स्टेट में सैनिक के तौर पर, ठीक है। बाद में इनको प्रमोट किया गया commander-In-Chief and later to Faujadar at Dindigul, और फौजीदार भी बाद में जो फौजीदार जो है नियुक्त किया गया डिंडीगुल में। फिर क्या हुआ 1761 में जो है इन्होंने जो है जो मैसूर स्टेट के राजा थे, नौवें राजा थे नज राजा बोडेयार, ठीक है, नज राजा बोडेयार नाम है इनका पूरा नाम, तो आपने लिख लेना है। इनको जो है इन्होंने यहाँ से उखाड़ फेंका था और अपनी authority Mysore स्टेट में स्टेबलाइज की थी। बाद में ही establish modern arsenal in Dindigul. और डिंडीगुल कहाँ पे है? डिंडीगुल पड़ता है पड़ता है तमिलनाडु में। वहाँ पे इन्होंने स्टेबलाइज किया एक modern Arsenal. Modern Arsenal क्या था? जहाँ पे हथियार को हथियारों को बनाया जाता था और स्टोर किया जाता था। फिर 1766 में क्या हुआ कि First Anglo Mysore War हुई, जिसका टाइम पीरियड आपने याद रखना है 76 से लेके 69 तक का। और ये किसके बीच हुई? ये हैदर अली और ब्रिटिशर्स के बीच हुई, जिसमें हैदर अली हार गए। और इस जो वॉर का जो एंड हुआ वो किस ट्रीटी के साथ हुआ? मद्रास की संधि के साथ। कब साइन हुई? 1769 में ये साइन हुई, ठीक है। इससे इस संधि के साथ जो है First Anglo Mysore War का एंड हो गया। फिर है हमारा Second Anglo Mysore War. अब Second Anglo Mysore War का टाइम पीरियड है 1780 से लेके 84 तक का। इसमें क्या हुआ कि जब Warren hastings ने जो अटैक किया French port Mahe पे, तो ये जो थी ये हैदर अली की टेरिटरी थी, ठीक है। अब फिर उसके बाद क्या हुआ, हैदर अली ने जो है एक अलायंस बनाया, ठीक है, संगठन बनाया निज़ाम और मराठाओं के साथ। और इन्होंने जो आरकोट था, जो कर्नाटक स्टेट की कैपिटल थी, उसको इन्होंने कैप्चर किया और साथ में जो है ब्रिटिशर्स पे अटैक किया। फिर क्या हुआ कि 1781 में जो है Haider Ali को जो ब्रिटिशर्स थे एरेकोट ने, उन्होंने इनको हरा दिया कहाँ पे? पोर्टो नावो में, ठीक है। फिर he died during second Anglo Mysore war. जब सेकंड एंग्लो मैसूर वॉर हो रही थी तब इनकी डेथ हो गई उस टाइम पे। फिर आगे इनके सक्सेसर Tipu Sultan, ठीक है। Tipu Sultan का टाइम पीरियड था 1782 से 99 तक का। इसमें क्या था कि Haider Ali was the succeed by his son Tipu Sultan in 1782। ये किसके बेटे थे Tipu Sultan? Haider Ali के बेटे थे। फिर उन्होंने जो है उसके बाद ये कंटिन्यू की सेकेंड एंग्लो maratha वॉर जो है कंटिन्यू की 1784 तक। इसके बाद हम पढ़ेंगे he planted the tree of liberty at Srirangapatnam Karnataka. अब जैसे जैसे क्वेश्चन बनता कि who planted the tree of liberty, तो Tipu Sultan planted the tree of liberty at srirangapatnam Karnataka. कहाँ पे लगाया इन्होंने? srirangapatnam कर्नाटका में लगाए tree of liberty. फिर बाद में ये मेंबर बने Jacobian club के, ठीक है। फिर जो सेकेंड एंग्लो मैसूर वॉर का जो एंड हुआ वो हुआ ट्रीटी ऑफ मैंगलुरु। मैंगलुरु की संधि साइन हुई सतारह सौ चौरासी में, इसको साइन किया Tipu Sultan ने। इस ट्रीटी के साथ जो है सेकेंड एंग्लो मैसूर वॉर का एंड हो गया। फिर उसके बाद है third Anglo Mysore war. Third Anglo Mysore war का टाइम है 1790 से लेकर 92 तक का। इसमें maratha और जो Nizam थे उन्होंने ब्रिटिशर्स की हेल्प की और जो लॉर्ड cornwallis थे उन्होंने बेंगलुरु को कैप्चर किया और थर्ड एंग्लो वॉर का जो, मैसूर वॉर का जो एंड हुआ वो हुआ ट्रीटी ऑफ srirangapatnam 1792 में साइन हुई, जिसमें Tipu Sultan ने जो है अपनी हाफ टेरिटरी जो ब्रिटिशर्स को दे दी। फिर हुई fourth Anglo Mysore war. Fourth Anglo Mysore war का टाइम पीरियड है 1799 का, जिसमें लॉर्ड वेस्ली ने क्या किया, अटैक किया और जिसमें Tipu Sultan की डेथ हो गई। फिर Tipu Sultan was only Indian ruler who understood the importance of economic strength. Tipu Sultan एक ऐसे भारतीय शासक थे जिनको इकोनॉमी की स्ट्रेंथ की इंपॉर्टेंस का पता था, ठीक है। फिर है Tipu Sultan establish embassy to France, Turkey, Iran, Pegu to develop foreign trade. Foreign trade को डेवलप करने के लिए इन्होंने जो है दूतावास कहाँ कहाँ पे बनाए, France, Turkey, Iran and Pegu में, ठीक है। He gave money for the construction of image of goddess Sharada on the Srinagari temple. Srinagari temple कहाँ पे है? कर्नाटका में। यहाँ पे जो है जो सार, शारदा माता की जो इमेज बनी उसके कंस्ट्रक्शन के लिए इन्होंने पैसे दिए। The famous temple of Shri Ranganath was situated in his palace, from his palace. और इनको जो टाइटल दिया गया, कहाँ पे था इनका पैलेस? मैसूर में, ठीक है। वहाँ पे एक श्री रंगनाथ टेम्पल भी है और इनका जो टाइटल था वो था पादशाह, और इन 1797 में इनको टाइटल दिया गया।
आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो जल्दी से आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि जब भी मैं नई वीडियोस अपलोड करूँ वो वीडियो आप ज़रूर देखें और अपनी फीडबैक जो है कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर दें। Thank you.